हम किसी से खुशियां मांगे ये हमें मंजूर नहीं मांगी हुई खुशियों से किसका भला होता है जितना अपनों टक्दीर में लिखा है वो ज़रूर अदा होता है गर सब कुछ मिल जाएगा जिन्दगी में तो तमन्ला किसकी करोगे गर सब कुछ मिल जाएगा जिन्दगी में तो तमन्ना किसकी करोगे कुछ अधूरी क्वाहिशे तो जिन्दगी चीने का मसा देती है तुम तन्हाईयां बक्षोगे मुझे वो भी मन्जूर है बस कह देना दिल से दी है चलो धोखा ही था तुम्हारा इश्क सब जूट था तो जूट अपनी जुबा को कहने देते मैं खुश थी मुझे धोखे में ही रहने देते मेरी जुलफे नाराज हैं के तू कहा हैं मेरी खुशिया उदास हैं के तू कहा हैं अर्सा हुआ चांद खिला नहीं है मेरे आसमान में तारों की आवाज है के तू कहा है पर इसमें मेरी कमजोरी समझ के मुझसे बात बढ़ाना मत जो कमाल कभी दिखाया था वो फिर से दिखाना मत मेरे दिल को 200 बीट्स पर मिनट की स्पीड से फिर से धड़काना मत अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, मेरी जिन्गी में वापस आना मत अपनी जान किसी पे लुटाना मत एक साधारन सी लड़की को खुदा बनाना मत उसे पूजना मत, उसके सामने सर जुकाना मत प्यार, प्रेम, इश्क, मोहबबत के नाम पे अपना कटवाना मत अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, तुम वापस आना मत मुझको अच्छा सा कोई जख्म अता कर दो न ध्यान से पंचियों को देते हो दाना पानी इतने अच्छे हो तो पिंजरे से रिहा कर दो न तुम्हारी आखों के नशे को उतारने के लिए सिगरिट और शराप का कारोबार हो रहा था शायद मुझे प्यार हो रहा था अब ना तेरे आने की खुशी रही, ना तेरे जाने का गम वो जमाना भीत गया जब तेरे दिवाने थे हम किसी को खयालों में बसाना सही है क्या? अगर बाहों में कोई और हो और जो बाहों में है वो सही नहीं तो जो खयालों में है वो गलत कैसे अगर आपका दिल किसी को बार बार पुकारे जिसे पुकारना ना पाक हो तो क्या ये गलत होगा कि वो सामने आ जाये तो उसे अन देखा करना ना गवार हो और वो सामने है तो क्यों है क्या उसे पल भर के लिए देख लेना भी सही नहीं और गलत है तो सही क्या है ये सही और गलत का फैसला आखिर कौन करता है अगर चोरी करने की सजा मिलती है तो दिल दुखाने की सजा भी तो मिलनी चाहिए अगर अदालतों में घर तोड़ने की सुनवाई की जाती है तो घर तबाह करने की सजा भी तो मिलनी चाहिए अगर अपने जेबों को पैसों से भरना घलत है तो किसी एक इनसान को देवता जैसे पूजना सही है क्या कि बेशुमार महबबत होगी उस बारिश की बूंद को भी इस जमीन से यूई नहीं कोई महबबत में इतना गिर जाता है क्या बूबाई कारह क्योंद को आज ते घर के आगे से नहीं निकला लेकिन बहुत दूर तक जा पहुंचा हूँ फिरता था अब इकमारी कली कली अब आसमान में उरता मुटा मत दोहराना वो बाते फिर से जो मेरे साथ बिताए और बतलाए थे मत दोहराना वो बाते फिर से जो मेरे साथ बिताए और बतलाए थे एक नई आशिकी की शुरुआत करना हम भी तो देखने हो कि पिछाए राएंगे I'm done with relations, let's be friends से शुरू करने वालियों My parents are open-minded, वो तो माने पड़े हैं से शुरू करने वालियों We don't have any future पे खतम करने वालियों घर जाते ही सबसे पहले अपने फोन में Tinder इंस्टॉल करने वालियों और office company सबसे पहले फोन से Tinder डिलीट करने वालियों Sale में shopping करके खाली बैग, गुची जारा के लेके घूमने वालियों You deserve someone better बोलकर relation खतम करने वालियों प्यार में इतने सोदे भी नहीं होते और हर लड़के कैसे नोवा नहीं होते विश्वास और घमण में बहुत कम फर्क है प्यार वो नहीं जो दो दिन के कस्मे वादे करके तीसरे दिन ही तूट जाता है प्यार तो वो है जो साथ पेरों में बंद कर मांग के सिंदूर तक साचाता है आधा सर चड़ चुका आधा अभी जाम है प्याले में आज तक तुम बहकाते आये थे अब पीकर के आखिरकार आधे तुम लगा चुके इलजाम और आधे अभी बाकी हैं प्याले में कि मेरा इश्क अब भी तुझे पेकरार करता है ये मेरा दिल तुझे भूलाने से साफ इंकार करता है तो टटोलती हूँ टेरी खामियों को दिखा कर इसे फिर भी ना जाने क्यों तुझे ये प्यार करता है जब वो मायूस थो तो तुम्हें रोना आता है न उसके गम की वज़ा को तुम्हारा दिल जानना चाहता है न ये एक तरफा प्यारी है जिसमें पूरी शिद्दत होती है न सबको नसीब नहीं होता है मिलता उसी को है जिसकी अच्छी किस्मत होती है तो गुलाब के बहाने तुम कांटों से जुल्फ मेरी मच सवारो रहने दो तुम कामिल हो मैं नहीं मुझे अधूरा रहने दो याद तुम्हारी हर रोज आती है मेरे हर काम में दखल दे जाती है अब इस दखल इंदाजी से भी एश्क है मुझे कियूंकि अब मेरे पास दुम्हारी याद आती है सिटम ढाते हुए सोचा करोगे हमारे साथ तुम ऐसा करोगे अंगूठी तो मुझे लोटा रहे हो, अंगूठी के निशा का क्या करोगे? मिलवाएगी बेशक अपने दोस्तों से भी वो तुझे, पर अपना जस्ट फ्रेंट कहके तुझे इंटर्ड्यूस करवाएगी, मेरी कदर तुझे उस दिन समझाएगी, जिजिन तेरे जैसी कोई तुझे नगता है, जब चुपके से वो आया मेरी तरह, बस उससे लिपट कर लबहेगा थमझाना हो गया, मानो बेघर से थटकनों के नसीटे है